हमारे व्यूवर्स को दिपावली की बहुत बहुत शुपकान ना है मैं इश्वर से कामना करती हूँ कि ये दिपावली आपकी अब तक की बेस्ट दिपावली हो और हम बात करेंगी कैसे आप अपने अंदर की और अपने आसपास की negativity को दूर कर सकते हैं क्योंकि ये पर्फ सिरफ बाहर का ही दिया जलाना नहीं है बलकि अपने भीतर का भी दिया जलाना है अगर आप इस दिपावली में अपनी जिन्दिगी में और मिठास लाना चाहते हैं और खुशिया लाना चाहते हैं और कुछ खास करना चाहते हैं तो आप एक LISTS बनाईए उन सभी लोगों की जिनका कही ना कही कभी ना कभी आपने दिल दुखाया है उन्हें फोन कीजिए और उन्हें दिवाली की बहुत-बहुत मुबारक दीजिए आप देखिए आप कितना हलका मैसूस करेंगी और ये दिवाली अपने आप कुछ खास हो जाएगी और अगर आपको ऐसा लगता है किसी ने आपके साथ कुछ गुरा किया है तो उसकी लिस्ट बना लेजिए और I am sure ये लिस्ट बहुत लंबी होगी शायद खतम ही नहीं होगी तो ये लिस्ट बनाईए और कम से कम दो से तीन लोगों को आप माफ केजिए पर यही नहीं सिरफ मनी मन माफ करना है letter करना है, email करना है किसी बेजरीय से उनको contact करना है और उन से contact बिनाने की कोशिश करना है यानि कि अपना आपसी मतवेद को खतम करना है ये आप करेंगे इस दिवाली को कुछ खास करने के लिए अपने अंदर की negativity को खतम करने के लिए तो अब तक तो हमने बात करें कैसे हम अपने अंदर की negativity को खतम करेंगे अब हम बात करेंगे कि कैसे हम अपने आसपास की जिन लोगों से हम प्यार करते हैं हमारे घर की या फिर हमारे आसपास की negativity को हम कैसे clear कर सकते हैं सबसे पहले बात करते हैं कैसे आप अपने घर की negativity दूर कर सकते हैं दिवाली वाले दिन खास तौर पर शाम को घर में पूजा होने से पहले आप क्या कीजिए कि जब आपके घर की सफाई अच्छे से हो जाए आप एक बालती पानी में सेंदा नमक जिसको हम crystal salt या फिर वर्थ वाला नमक भी कहते हैं उसको आप साफ पानी में एक मुठी डाल दीजे उस पानी से आप अपने घर में पोचे लगाए और देखिए कि हर कोने कोने तक ये पोचा लगाओं ये चीज आप अपने ऑफिसे में भी कर सकते हैं अपनी फैक्ट्री में और अपने घर पर भी इससे जितनी भी तरह कि नेगिटिव एनरजी जगर आपके घर में होंगी तो वो बिलकुल खतम हो जाएंगी और एक खास बात जरूरी नहीं है आप ये चीज दिवाली में बलकि आम तोर पर अपने काम में अपने घर में या एवरी डे आप इस चीज को कर सकते हैं